तो अब मुझे भी अपने लोक लौटना होगा, परंतु इससे पहले मैं स्वयं अपने पुत्र से भेंट करने को अत्यंत इच्छुक हूँ। मुझे वह स्थान अपनी कल्पना में दिखाओ जहाँ मेरा पुत्र कैद है। मैं तुम्हें क्षण भर में वहाँ पहुँचा दूँगा। अरुणेंद्र ने आँख बंद करके उस स्थान की और उसके आसपास की कल्पना की। असुर ने उसके मस्तिष्क से वहाँ तक पहुँचने का मानचित्र अपने मस्तिष्क में बनाया और उसे लेकर क्षण भर में ही देव की गुफा के सामने पहुँच गया। यह ल अरुणेंद्र, यह मुद्रिका पहनो, इसे दबाकर कहो, इष्ट आकार दादुत। इससे तुम छोटे या बड़े आकार को प्राप्त कर गुफा में सफलता से प्रवेश कर सकते हो। यह कहकर उस देव ने अपना आकार छोटा किया और गुफा में प्रवेश कर गया। अरुणेंद्र ने अंगूठी पहनी, उसे दबाकर मंत्र का उच्चारण किया और देव के पीछे पीछे गुफा में प्रवेश कर गया। उसका आकार इतना छोटा था कि वह इस संकरे गुफा में आसानी से चला गया। असुर राज, क्या यह मुद्रिका भी देवी चमत्कारिकता ने बनाई थी? हाँ, तुमने सही कहा। ऐसी दो मुद्रिकाएँ हमारे विवाह के अवसर पर उन्होंने हम दोनों को भेंट की थी। विवाह के समय हम दोनों ने इन्हें एक दूसरे को पहनाया था। मेरी पत्नी ने मुझे कैद करते समय अपनी मुद्रिका उतार कर मेरे मुँह पर मारी, जो आज भी मेरे पास है। जो मैंने तुम्हें दी वह मेरी मुद्रिका है। देवी क्रोध की दशा में किसी की नहीं सुनती थी। तुम्हें बताओ, मैंने क्या गलत किया? वह हमारे पुत्र को सदा के लिए कैद कर रही थी। मैं ऐसा कैसे होने देता? वह मेरा एकमात्र पुत्र है। मैंने उसे अपने बाजुओं में अटखेलियाँ करते देखा है। वह मुझे प्राणों से भी अधिक प्रिय है। मैं तो चाहता था कि मेरा पुत्र संपूर्ण धरती का स्वामी बने, पर पाषाण वृंदा उसे तपस्वी बनाना चाहती थी। पता नहीं आज वह कैसा दिखता होगा। वह बहुत ही रूपवान है, बिल्कुल आपकी तरह, बस आकार में आपसे चार पाँच गुना कम होगा। धरती पर जन्मे असुरों के बच्चे उनके बराबर आयु व आकार प्राप्त नहीं करते थे। यद्यपि योग, तप व साधना करके वे देवों के समान चिरायु हो सकते थे, परंतु आकार में वे सामान्य मनुष्यों के समान ही रहा करते थे। आज तो धरती पर चारों ओर वामन ही दृष्टि गोचर हो रहे हैं। क्या मानवों का अस्तित्व समाप्त हो गया? असुर ने नगर में छतों पर सोते मनुष्यों का आकार देखा तो उन्हें वामन समझ बैठा।
समय के साथ साथ मानवों की लंबाई कम होती गई। सतयुग में मनुष्य ताड़ के पेड़ जितने ऊंचे होते थे, पर आजकल कलयुग के मानवों के अनुसार मैं उचित लंबाई का स्वामी हूं। सकुचाकर अरुणेंद्र ने कहा। उसे यह बात बुरी लगी कि असुर ने उसे बौना कहा। ओह, तो यह बात है। कदाचित कलयुग का ही प्रभाव है कि मानवों के पास अब पूंछ भी नहीं पाई जाती, असुर ने कहा। उसकी बातों से पता चला कि सतयुग में पूंछ वाले मानव होते थे, पर असुर, देव, मानव के संयोग से हुई कुछ संतानें पूंछ विहीन थी। देव और असुर पूंछ विहीन थे। बातें करते हुए समय कब बीता पता ही नहीं चला। पिता पुत्र एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश हुए। पुत्र, तुम जीवित हो, परंतु धरती के वातावरण के प्रभाव से तो तुम्हें अल्पायु होना चाहिए था। असुरों के बच्चों को अधिक से अधिक पचास वर्ष की आयु प्राप्त होती है। कलयुग का अर्थ है धरती पर तीन युग बीत चुके हैं, जो करीब तीस से पैंतीस लाख वर्ष के बराबर रहे होंगे। परंतु तुम आज भी जीवित हो, यह देखकर मैं बहुत प्रसन्न हूं। यह चमत्कार कैसे हुआ? पिताजी, यह स्थान समय के प्रभाव से मुक्त है, इसलिए मुझे समय का भान ही नहीं रहा। मुझे तो आज भी एक कल की ही बात लगती है जब आप दोनों मेरे लिए लड़ रहे थे। आप तो जानते हैं कि माँ चाहती थी कि मैं तपस्या करके दीर्घायु बनूं। वो चाहती थी कि मैं भी ब्रह्मा की तरह अनंत काल तक तपस्या कर सतलोक में स्थान प्राप्त करूं, परंतु तपस्या करने के लिए मोह का त्याग आवश्यक है और स्वर्ण के प्रति मेरे मोह ने मुझे तपस्या नहीं करने दिया। कदाचित इसलिए माता ने मेरी आयु बढ़ने के लिए दूसरे उपाय अपनाए। धरती पर यह गर्भगृह समय से परे है। माता स्वयं पर्वत रूप में यहाँ विद्यमान है और उनके गर्भ में समय के प्रभाव से दूर मैं और मेरा स्वर्ण यह अनंत काल के लिए कैद है। आप मेरी चिंता मत कीजिए, परंतु आपको अब अपने लोक लौटना होगा। माता की यही इच्छा है। ओह, तो तुम अपनी माता के गर्भ में हो। कितना आश्चर्य है कि पिता चाहकर भी मां से महान नहीं हो सकता। मैं भी चाहता था कि तुम चिरायु हो, पर मेरा इतना सामर्थ्य कहाँ कि मैं तुम्हारे लिए इतना बड़ा त्याग कर सकूं। मैंने देवी को गलत समझा, इसके लिए देवी से क्षमा चाहता हूं और अपने लोक जाने को तैयार हूं। कदाचित हम फिर कभी मिले।
दोनों पिता पुत्र बहुत देर गले लगे रहे। कुछ देर बीती बातें याद करके असुर ने एक अंधकूप का निर्माण किया और अपने लोक की ओर चला गया और देव ने हीरामन को अरुणेंद्र के साथ भेज दिया। राजकुमार अपने नगर पहुंचा तो पाया कि नगर में शोक छाया था। महाराज हृदयाघात के कारण जीवन की अंतिम सांसें ले रहे थे। यह देखकर राजकुमार अपने पिता के कक्ष में पहुंचा। उसके कंधे पर हीरामन को देखकर सभी आश्चर्यचकित थे। पिताजी, यह क्या हुआ? वैद्य जी ने बचा लीजिए। राजकुमार, यदि मैं ऐसा कर सकता तो अवश्य करता, परंतु राजकुमार, मेरे पास तुम्हारे पिता का उपचार है। तभी हीरामन ने कहा। हीरामन ने तब अपने पंखों में छिपा कर रखा वह स्वर्णाम्र दिया, जिसे उसने कुछ दिन पूर्व उनके उद्यान से चुराया था। इन्हें स्वर्णाम्र के रस की कुछ बूंदें चखा दो, यह तुरंत ठीक हो जाएंगे। परंतु इसके पश्चात बचे हुए स्वर्णाम्र पर मेरा अधिकार होगा। अवश्य हीरामन, तुम्हारा यह उपकार मैं कभी नहीं भूलूंगा। यह स्वर्णाम्र तुम्हें ही जीवन देता है, फिर भी तुम यह मेरे पिता के साथ बांट रहे हो। इसके लिए मैं तुम्हारा किस प्रकार धन्यवाद करूं? राजकुमार, तुम्हारे पिता का रोग ठीक करने के बाद भी मेरे पास पर्याप्त स्वर्णाम्र बचा रहेगा। फिर देवी कल्प फला भी तो है। भविष्य में कोई ना कोई सन्यासी उनसे मेरे लिए स्वर्णाम्र ले ही आएगा। इसलिए बिना हृदय पर बोझ लिए और शीघ्राति शीघ्र इस स्वर्णाम्र के रस को राजा के मुंह में डालने का प्रबंध करो। वैद्य जी ने स्वर्णाम्र की कुछ बूंदें राजा के मुख में टपकाई तो धीरे धीरे राजा की पीड़ा जाती रही और वे स्वस्थ महसूस करने लगे। पिता की चेतना लौटी तो राजकुमार ने उन्हें पूरी बात बताई और साक्ष्य के रूप में हीरामन तो साथ में था ही। स्वर्णाम्र की गुठली उपहार के रूप में हीरामन ने राजकुमार को दी, जो स्वयं एक कीमती रत्न थी। राजकुमार यह रत्न अपने मुकुट में सजाने वाला था। राजकुमार ने राजा को बताया कि मार्ग में उसने विवाह योग्य कन्या भी देख ली है। शीघ्र ही राजकुमार की ओर से राजकुमारी मृगावती को रिश्ता भेजा गया। आनंदरालय में चट्टान तोड़ने वाले युवक के अचानक कहीं गुम हो जाने से वहां के लोग यही समझ रहे थे कि वह मृत्यु को प्राप्त हुआ, परंतु जब उन्हें अरुणेंद्र के पिता की ओर से विवाह प्रस्ताव आया तो उन्हें बहुत प्रसन्नता हुई। अरुणेंद्र अपनी ससुराल नगर का राजा बना और उसने स्वर्णाम्र के बीज को अपने मुकुट में जड़वा लिया। सन्यासी की वाणी सत्य हुई। अरुणेंद्र को उसका भाग्य चंपकपुर से बहुत दूर ले गया।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।